करोना वाइरस दा कहर लगातार जारी है ते आज कल दीजे गाल करी है हला दे इस तरीके दे बान चुके ने की जिते पेशेंट्स जड़े ने हास्पिताला ने जा रहे ने राश देखा नो मिल रहे हैं वो थे नाल नाल काफी सारे एंजियोस दी गाल करी या बहुत सारे मेड लाइन देवी जड़े ने लोक ने ओहो हैल्प कर ले बहुत मतलब वदिया तरीके देना लगे आ रहे ने सो एलो पैथिक जड़ी दवाई दा जड़ा चल रहे हैं भी सारे पासे मार चल रहे हो थे नाल जड़ी आयूर्वेदिक जड़ी दवाई है ओधी वी कितने किते इ लोकानों देखनों मिल रही है सो आयूर्वेदिक जड़े संस्थाने के स्त्रीके देनाल मदद कर रहे ने की कर रहे ने साथे नाल अज विश्णु दत्ष हर्मा जी मजूद ने दीप आयूर्वेदा दे सी होने सो इनना वल्लों एक हेल्प लाइन जारी किती गई है जिते हेल्प लाइन जारी किता गया है जड़ा आयूर्वेदिक डॉक्टरस असिस्ट करने गई सो बेसिकली की है गया ते के स्त्रीक इतना हेल्प करने देखिए जैसे आपने कहा कि आज कल ये कोविड की जो सेकिंड लहर है अब इसमें नो डाउट की काफी सिट्वेशन खराब हैं आप अपनी रोग प्रतिरोगदक शमता अपनी घर पे रहके अपने किचन से कैसे कर सकते हो वो आयरवेद उसमें बहुत अच्छी योगदान देता है दूसरी चीज जो यहां पर मैं स्पेशली बताना चाहूँग आपको कि आज जब से ये कोवीड के दुरान मंत्राल या भारत के प्रधान मंत्री ने आयरवेदा के बारे में बताया लोगों को कैसे काम करता है तब से आयरवेद को ले के लोगों में जागरुता काफी बढ़ गी लेकिन उसके साथ भरहम भी बढ़े आ गए अब भरहम इसमें कैसे आया कि आज लोगडाउन में हम लोग घर लेकिन हम किस तरीके से अपने आपको healthy रखे हैं हमें वो कौन कौन सी हर अईसी कौन गौन सी वो डाईट से या किस तरीके से घर रहते हुए हम अपने आपको healthy रखें यह एक मुद्धा बड़ा घंभीर था और इसी चीजी को ध्यान में रखते हुए दीप आरवदा एक 24- 24 in to 7 डॉक्टर की हेलप लाइन लेकिआ है जिसमें पूरे भारत से पूरे परदेश से हमारे पंजाब से कोई भी व्यक्ति इस पर फॉन करके अपनी हेल्थ के बारे में अपने परिवार की हेल्थ के बारे में और घर पे हम किस तरीके से हल्दी रस्कनें वहां पे उनसे बात कर सकता है और ये बिल्कुल निशुलक है सबसे बड़ी बात उसी गाल कि दी कि करे बैठे बैठे जड़ी है कि हेल्प होएगी आम लोकां दी ते क्योंकि यह हुंदा कि आयूरवेदिक जड़े संस्थान इस तरीके दनाल लोका नूं गाइड कर देने कि उनना नूं बार जा सब्सक्राइब करें लोगों को जागरुक करने के लिए लोगों को होसला बढ़ाने के लिए है ताकि वह डर जो महौल है पैनिक सिट्शन जो है उसमें कहीं न कहीं जो होप बन पड़ेगा हम से या हमारी जो संस्था से हमारे डॉक्टर से वह हम कर रहे हैं और उसमें हमारे डॉक्टर भी क्या मदद करें गई कि भई तो कोई भी विक्ति जो फॉन करता है पूछता अपने हेल्थ के बारे में कि मैं किस तरीके से हल्दी रहूं या कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो मेरे घर में अब लेवल है उनको लेकर अपने आपको हल्दी रख सकूँ तो वो कर सकते हैं और वैसे भी जनाब क्या है कि आयरव इनको कई लोगों को उसमें समझ नहीं पाते या फिर एक दूसरा मुद्दा ये है कि आजकल टीवी या पिए फेस्बूग यूट्यूब ऑनलाइन प्लेटफॉर्म इतने हैं जहां पे खुद का डॉक्टर खुद बन गया हम लोग बिना प्रिस्केप्शन के बिना किसी ड अधिया बारे दस्व केट्स दे वेचे केमे दिया जडिया मैडीसिन्स ने ते ओकेमे जडिया इफेक्टिव केमे ने करो ना दे चाल दे देखो इसमें जो किट है ऐस सच कोई स्पेशल चीज नहीं है उस किट के अंदर वही जो आपकी जड़ी बूटिये हैं जिसमें कवात है या हर्बल टी है जैसे अभी हमें अगर किट की जैसे आपने बात करी पिछले साल तो उसमें जो आयूश कवात था वैसे ही हमने 12 और कोड़ी दी थी जो लोग कोविट पॉस्टीव थे पलस साथ में आपके जिनकी रिपोर्ट पॉस्टीव और ग्रिभी रेखा से नीचे थे और इसलिए इस साल भी क्योंकि अब तो आपको पती है कोविट में सैकिंड लहर ने तो आल्मोस्ट हर दुनिया कोई हिला के रख अगर उसी दखा सकते हूं आम लोग का लिए इफेक्टिव ने देखिए जहां तक अगर दुआई की बात करूं ऐस सच वैसे तो आजकल यहां पर दुआई दिखाना भी एक तरीके से यह लगेगा कि हम कोई पॉब्लिसिटी स्टन्ट है बट ऐसा नहीं है बट आम आप ब अधि रिसेंटली यह हलांगी प्राणा पर्ड़क्ट है स्वासनौ स्वासनी ये कैप्सल फों में भी है लिकर्ड फों में भी यह बेसिकली स्वास तंत्र को ठीक करके और हमारी रोग प्रतिदाधक शमता को बढ़ाता है और लंग्स को डितॉक्स करता है इसके साथ साथ पाएंगे और दूसरा इसके अंदर एक कैप्सुल फोम में है लिए इमिनो प्लस करके इसमें छे जड़ी बूटियों को अरक है एकस्टेक्ट है यह नॉर्मल कैप्सुल नहीं है इसके अंदर वेजटरीन कैप्सुल से बना हुआ एक सप्लीमेंट है जो की हमारी रोग प्रतित वेज़े चाल दे जड़ी ऑक्सिजन सैचुरेशन दे जड़ी सब तो वड़ी प्रावलम देखनों में रिये पेशेंट्स दे वेच्छे सो कोई एस तरीके दे स्पैशली इस वाल फोकस करके दस्या जाना सोड़े डॉक्टर्स वलो टीम वलो की कोई एद्दा देन उसके अपना हो या खान पीन हो उस तरीके दा करो कि जड़ी ऑक्सिजन सैचुरेशन है जड़ा हो मेंटेन रवे देखिए ऑक्सिजन सैचुरेशन की जो बात की इसमें सबसे बड़ा योगदान योग का है प्राणायाम का है तो आज जो भी जैसे हमारे मंत्राले ने भी इसके लिए कोविड आयोश मंत्राले ने भी एक कोविड प्रोटोकॉल जारी किया था इसलिए ब लेवल है वेबस सके क्योंकि आज कल तो कोविड की दुरान तो बाहर घूमना फिरना भी बंदा है लेकिन अपने घर पे ही रहे कि आप प्राणायाम करो लाइट एक्सराइज करो यह बड़ा हेल्प करेगी ऑक्सिजन को सैचुरेशन को बढ़ाने में और इसके साथ साथ जो डाइट है घर 146914 और यह 24 इंटू 7 अव लेवल है इसमें हमारी बैकेंड की टीम डॉक्टर की टीम को लेगी और जूर्थ पढ़ने पर इमेज़ेट बेसिस पर डॉक्टर से बात करवा के कंसर्ण परसन की हल्प कराई जाएगी अब प्राइजिंग को लेके अब प्राइजिंग डिपेंड करता है उस पुड़क्ट की क्वालिटी के उपर लेकिन अगर आप जब जाएंगे किसी अच्छे संस्थान पर या किसी जैनूवन संस्थान पर इख एच्छे- डॉक्टर पे तो आपको कहीं पे भी प्राइज महेंगा लगेगा नहीं मैं अगर अपनी पर कंपनी की बात करूँ तो आप देख सकते हो नॉर्मल प्राइजिंग है प्राइजिंग का कोई इशू नहीं है और दूसीर ही बात की मिसकंस्रक्शन की लोग आयरवेदा के फाइदे होते हैं मैं आपको एक चीज बताना चाहूँगा यहां पर आयरवेद तो वो ग्रंत है आयरवेद तो वो साइंस है जिसका प्रथम उदेश्य ही लोगों को स्वस्त रखना है आज लोगों को अगर आयरवेद की शरंड में जाओ तो आपको बिमार होने की नोबत नहीं आएगी यहां तकी दीप आयरवेद को जो नारा है हमारा जो अब टैग लाइन में अगर आप देखो कि बिमार होने के बाद यह आयरवेद क्यों जबकि आप बिमार ना हों आयरवेद उसके लिए पहले है तो नया सोचो आयरवेद सोचो विश्ण जी काल कर यह COVID वैक्सिन दी तरह जड़ा वैक्सिन और लगने शुरू होगी है सो वैक्सिन नुद उसके में देख देऊं क्योंकि वैक्सिन दीड़ा कम है क्यों तरह न चलिए ऐंटी बाडी जान दी है कि यह बाडी दे बेच्शे सो आयूरवेदिक मेडिसेंस भी कुछ तरीके अंदनाल काम कर दे जड़े नैचुरली जड़ा कोविड देनाल लाड़नी जड़े शामताबादी जी देनाल जी बिलकुल बड़ा अच्छा क्वेशन किया आपने देखिए वैक्सिनेशन का भी जो काम है वो हमारी बोडी में एंटीबोडी बनाना है और इम्मनोटी को स्टॉंग करना है और वहीं अगर हम आयरवेद की बात करें तो आयरवेद के खजाने में तो दुनिया भर की ऐसी हर्व है जो आपकी किचन से शुरू जाती है जिनका काम ही अपना ये इम्मनोटी को इन्हांस करना हमारी रोग प स्टेट गोर्वेंट हो या यूश मंत्रालिया हो कि हमारी एजूकेशन सिस्ट्रम में ही आयरवेद का पाठ्टेग्रम लगा देना चाहिए ताकि बेसिक प्रिंसिपल जो आयरवेद के हैं बच्चा वो स्टड़ी प्रैमरी स्कूल में पढ़ ले भई आप अगर आपने बेस तो आप देखेंगे कि लोग किस तरीके से आयरवेद के पीछे पागल है हम लोग हिंदुस्तानी अपनी जो पैती है जो हमारी सब्वेता है जो हमारा प्राचीन ग्रंथ है उसको गिनौर करके बैठे हैं और वो लोग इसके उपर पेटन ले रहे हैं आज सो कहीं ने कहीं म सब्सक्राइब करते हैं बड़ी खतरनाक रही है पहले मुकाबले है की लगदा है कि इना जड़ा मतले वाइरस कातक क्यों हो गया दूजी वेव दे आंदे हुए कोई जड़ा आज कल दे लोकाना लाइफ स्टाइल है उस तो भी खतरनाक हो सकती की लगदा है सर देखो मैं माफ करिएगा मेरा यहां मैं किसी कोविड के विरुद्नी बात कर रहा लेकिन अगर आप हकीकत या जन्मन बात करो तो फर्स्ट वेव में सिच्वेशन क्या थी आज क्या थी डेटा किसके पास कलियर है आप लोगों ने डवली ओएचो ने दुनिया भर के गा प्रिणाम सामने आ रहे हैं जैसे फीडबेक सामने आ रही हम उसी की बेसिस पर कर रहे हैं तो यह जो सेकिंड वेव है नो डाउट क्योंकि इनफेक्टिव डिसीज है तो फैलेगी तो है हर किसी कोगी लेकिन यहां पर हम जितना अपने आपको प्रिकॉशन में रख सकते है और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर सकते हैं अपने खान पान में बदलाव कर सकते हैं तो बिमारी के अगर आप देखें तो ऐस कंपेर टू फर्स्ट वेव नो डाउट की इसकी थोड़ी से रेशो जादा है बट ऐसा नहीं है कि डेंजरस है आज जो डरका महल है ना जो एक सिच्वेशन है वो कहीं न कहीं हमारी अपनी कीवी है आज हम डॉक्टरों को या होस्पिटलों को बैड को ढूंडते हैं अपर नहीं क्यों डूंड़ रहो घर पे रहो परिवार के साथ हो तो आपकी हेल्प अच्छी मिलेगी लोग आपकी परिवार आपका देखरेक कर मैं आवान और मेरी अपील भी है हाथ जोड़के कि पूरे भारत वर्ष में लाखों अरविदी डॉक्टर हैं आप सभी अपने अपने घरों से अपने अपने क्लिनिकों से लोगों की मदद करो ये टाइम मानुपता का सेवा करने का है देखिए बिजनस और उप्वार तो ह जितनी क्षमता है आप फॉर एक्जांपल आप किसी राजस्थान में आप डॉक्टरी करते हो बी एमेस हो तो आप अपना नंबर अपने अरिया में दो लोगों को ताकि आप घर पे बैठ के लोगों की मदद कर सको जितनी जागरुता लोगों को सही जानकरी दे पाओ आउ आयरवेद के प्रती जो ये भ्रम है ना या आयरवेदा के प्रती जो लोगों का द्रिष्टिक होना है वो चेंज हो तो मेरी यही रिक्वेस्ट आज बीसे के जड़ी है कि काफी हद तक जड़ा थोड़ी इम्यूनिटी भी बूस्ट रूंदी काफी हद तक बचाहा हो सकता है नाली नहीं जैप जिके प्रपर तरीके देनाल अगर कोई जड़ा इंसान आयुरुएदा आयुरुएद्धा नहीं आएगी पाप्ट नहीं आएगी मु झाल, झाल, झाल